Hello guys welcome to my channel home classes और आज की इस वीडियो के अंदर हम करेंगे simple past tense. Simple past tense के अंदर आज हम करेंगे AFFIRMATIVE यानी कि पॉजिटिव सेंटेंसेस और पॉजिटिव सेंटेंसेस या फिर AFFIRMATIVE सेंटेंसेस हम इसे कहें, इसकी पहचान क्या होती है? इसकी पहचान होती है जिन वाक्यों के अंत में था, थी, थे आदि आता है, पास्ट टेंस कहलाते हैं। पास्ट टेंस को बनाने के लिए हमें जिस फॉर्मूले की जरूरत होती है वो है हमारा subject plus helping verb plus object. Subject, helping verb और ऑब्जेक्ट के बारे में मैं आपको पहले ही पिछली वीडियोस के अंदर बता चुका हूं, लेकिन हम यहाँ पर बात करेंगे हेल्पिंग वर्ब की, क्योंकि हेल्पिंग वर्ब हमारी टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होती रहती है, बदलती रहती है। तो पास्ट टेंस के अंदर जो हमारी हेल्पिंग वर्ब है वो है हमारी वॉज और वर। यहाँ पर हम वॉज और वर का यूज करेंगे हेल्पिंग वर्ब की जगह पर। और ये वॉज और वर हम कब और कहाँ और कैसे लगाते हैं तो हम यहाँ नीचे देखेंगे। अगर सब्जेक्ट हमारा आई होगा या फिर सिंगुलर होगा, या तो आई होना चाहिए या सिंगुलर हो, तब हम अपनी हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे वॉज। और अगर सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है तब हम अपनी हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे वर। और अब हम यहाँ पर बात करेंगे सिंगुलर और प्लूरल की। तो सिंगुलर की अगर बात करें तो सिंगुलर हमारे होते हैं ही, शी, इट या कोई नेम। और अगर प्लूरल की बात करें तो प्लूरल हमारे होते हैं यू, वी, दे या एक से अधिक वस्तुएं। तो चलिए हम यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल करके देखते हैं। जैसे कि हमारे पास हैं, हम मीटिंग में थे, अकबर अच्छा राजा था, पंडित नेहरू महान देशभक्त थे, राम के भाई क्रोधित थे, पिताजी कल नाराज थे, मैं प्रसन्न था, तुम दुखी थे। तो सबसे पहले हम सबसे पहला वाला सेंटेंस करते हैं, तो जो कि है हमारा हम मीटिंग में थे। इसके अंदर हमारा सब्जेक्ट है हम, क्योंकि इस सेंटेंस के अंदर हम की बात कर रहे हैं और हम की इंग्लिश होती है वी, और वी हमारा एक प्लूरल सब्जेक्ट होता है, तो प्लूरल सब्जेक्ट के साथ जो हम हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं वो होती है were. We were, subject plus helping verb और प्लस फिर आता है हमारा ऑब्जेक्ट। तो लास्ट में ऑब्जेक्ट आता है, तो ऑब्जेक्ट क्या है हमारा इसमें मीटिंग में, तो इसकी इंग्लिश होगी in the meeting. We were in the meeting. Next है हमारा अकबर अच्छा राजा था। तो इसके अंदर हमारा सब्जेक्ट है अकबर, क्योंकि हम यहाँ पर अकबर की बात कर रहे हैं, तो हम यहाँ पर लिखेंगे अकबर। और अकबर एक सिंगुलर सब्जेक्ट है तो हेल्पिंग वर्ब होगी हमारी वॉज। अकबर वॉज, ये सब्जेक्ट हो चुका है, हेल्पिंग वर्ब हो चुकी है। अब लगाएंगे हम अपना ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट है हमारा अच्छा राजा। अच्छे को इंग्लिश में कहते हैं गुड, राजा होता है हमारा king. Akbar was good king, Akbar अच्छा राजा था। नेक्स्ट है हमारा पंडित नेहरू महान देशभक्त थे। तो इसके अंदर हमारा सब्जेक्ट है पंडित नेहरू, नेहरू, क्योंकि हम पंडित नेहरू की बात कर रहे हैं तो हम यहां पर लिखेंगे पंडित नेहरू। पंडित नेहरू हमारा एक सिंगुलर सब्जेक्ट है तो हेल्पिंग वर्ब क्या होगी? Was. Subject plus helping verb plus object आएगा तो ऑब्जेक्ट क्या है हमारा यहाँ पर? महान देशभक्त। महान को इंग्लिश में कहते हैं ग्रेट, ग्रेट, और देशभक्त को कहते हैं patriot. Pandit Nehru was great patriot. Pandit Nehru महान देशभक्त थे। नेक्स्ट है हमारा राम के भाई क्रोधित थे। तो इसके अंदर हमारा सब्जेक्ट है राम, क्योंकि हम इसके अंदर राम की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पर लिखेंगे राम, और राम हमारा एक सिंगुलर सब्जेक्ट है और सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम हेल्पिंग वर्ब क्या लगाते हैं? वॉज। लेकिन ये जो सब्जेक्ट है ये हमारा कंप्लीट नहीं है, क्योंकि हमारा सब्जेक्ट है राम के भाई, क्योंकि हम इसके अंदर राम की बात नहीं कर रहे हैं बल्कि भाई की बात कर रहे हैं, और भाई की जो हम बात कर पा रहे हैं वो राम के थ्रू कर पा रहे हैं, राम के जरिए कर पा रहे हैं। और मैंने ये बताया था कि आप सब्जेक्ट की बात जिसके भी जरिए करते हो वो ही हमारा सब्जेक्ट, वो भी हमारा सब्जेक्ट होता है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे राम एपोस्ट्रोफ एस, इसका मीनिंग होता है के ब्रदर, और यहाँ पर आ जाएगा एस, क्योंकि राम के, के से ये मीनिंग निकलता है कि एक से अधिक की बात हो रही है। तो राम के भाई, राम्स ब्रदर्स, और ये हमारा एक प्लूरल सब्जेक्ट है तो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब क्या होगी? वर। राम्स ब्रदर्स वर क्या थे? ऑब्जेक्ट या क्या है हमारे यहाँ पर? क्रोधित, तो हम यहाँ पे लिखेंगे angry. Ram's brothers were angry. Next है हमारा पिताजी कल नाराज थे। इसके अंदर हमारा सब्जेक्ट है पिताजी, क्योंकि हम पिताजी की बात करें तो हम यहाँ पे लिखेंगे फादर, और फादर हमारा एक सिंगुलर सब्जेक्ट है तो हेल्पिंग वर्ब क्या होगी? वॉज। इसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा, ऑब्जेक्ट क्या हमारा? कल नाराज, तो सबसे पहले आएगी नाराज की, तो यहाँ पर आ जाएगा angry. Father was angry yesterday. हमेशा जो यस्टरडे होता है वो हमारा लास्ट में ही आता है। नेक्स्ट है हमारा मैं प्रसन्न था, तो इसके अंदर हमारा सब्जेक्ट है मैं, क्योंकि हम मैं की बात कर रहे हैं तो आई, और मैंने ये बताया था कि अगर आई हमारा सब्जेक्ट है उसके साथ हम हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे was. I was, subject plus helping verb plus object. Object हमारा प्रसन्न यानी कि हैप्पी, प्रसन्न को इंग्लिश में हैप्पी कहते हैं। I was happy. Next है हमारा तुम दुखी थे, तो इसके अंदर सब्जेक्ट है हमारा यू, क्योंकि इसके अंदर हम यू की बात कर रहे हैं और यू हमारा एक प्लूरल सब्जेक्ट है तो हेल्पिंग वर्ब क्या होगी? Were. You were plus object आएगा। अब ऑब्जेक्ट क्या है हमारा? दुखी, तो और दुखी को इंग्लिश में कहते हैं हम सैड। You were sad, तुम दुखी थे। तो चलिए अब हम अपनी नेक्स्ट एक्सरसाइज को करते हैं, और अब हम करेंगे एक्सरसाइज थ्री, जिसका पहला वाक्य है केशव देव शर्मा मेरे सबसे प्रिय मित्र थे। इसके अंदर सब्जेक्ट है हमारा केशव देव शर्मा, क्योंकि हम केशव देव शर्मा की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पे लिखेंगे केशव देव शर्मा। केशव देव शर्मा, ये हमारा सब्जेक्ट है और ये एक हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है तो इसकी हेल्पिंग वर्ब क्या होगी? वॉज, क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं वॉज। बाकी बचा हमारा ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट है हमारे यहाँ पर मेरा सबसे प्रिय मित्र, तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट है मेरा सबसे प्रिय मित्र, तो इसकी इंग्लिश होगी माई मीन्स मेरा, सबसे प्रिय यानी यानी कि डियरेस्ट, मित्र कहते हैं फ्रेंड। केशव देव शर्मा मेरा सबसे प्रिय मित्र था। Keshav Dev Sharma was my dearest friend. Next है हमारा पृथ्वीराज चौहान कन्नौज नरेश जयचंद्र के शत्रु थे। इसके अंदर जो हमारा सब्जेक्ट है वो है पृथ्वीराज चौहान, क्योंकि हम पृथ्वीराज चौहान की बात करें तो हम यहाँ पे लिखेंगे पृथ्वी राज चौहान, ये सब्जेक्ट हो गया, क्योंकि ये एक सिंगुलर सब्जेक्ट है तो हम हेल्पिंग वर्ब लगाएँगे was. Subject plus helping verb. Prithviraj Chauhan was क्या थे? कन्नौज नरेश जयचंद्र के शत्रु थे, तो पृथ्वीराज चौहान वॉज एनिमी किसके? Of Kannauj Naresh Jaichandra. Prithviraj Chauhan was enemy of Kannauj Naresh Jaichandra. Next है हमारा मुगल सम्राट बाबर बहुत साहसी था, तो यहाँ पर हमारा सब्जेक्ट है मुगल सम्राट बाबर, क्योंकि हम मुगल सम्राट बाबर की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पर लिखेंगे द ग्रेट किंग बाबर, क्योंकि बाबर एक सिंगुलर सब्जेक्ट है तो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब होगी was. The great the great king Babur was क्या था? बहुत साहसी, तो हम यहाँ पे लिखें बहुत की इंग्लिश आएगी वेरी करेजियस, साहसी को कहते हैं हम courageous, C O U R A G E O U S. The great king Babur was very courageous, Mughal सम्राट बाबर बहुत साहसी था। नेक्स्ट है हमारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस महान देशभक्त थे, तो इसके अंदर हमारा सब्जेक्ट है नेताजी सुभाष चंद्र बोस, क्योंकि हम बात कर रहे हैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस की, तो यहाँ पर लिखेंगे हम नेताजी सुभाष चंद्र बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस। और क्योंकि ये एक हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है तो हेल्पिंग वर्ब होगी वॉज। अब आता आएगा हमारा ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट है हमारा यहाँ पर महान देशभक्त, तो हम यहाँ पर लिखेंगे great Netaji Subhash Chandra Bose was great, देशभक्त और देशभक्त को इंग्लिश में कहते हैं हम पैट्रियट।
Netaji Subhash Chandra Bose was great patriot. Netaji Subhash Chandra Bose महान देशभक्त थे। नेक्स्ट हमारा राणा प्रताप के प्रधानमंत्री भामाशाह बहुत अमीर थे। तो हमारा सब्जेक्ट है राणा प्रताप के प्रधानमंत्री भामाशाह। इसके अंदर हम बात कर रहे हैं भामाशाह की, लेकिन भामाशाह की बात हम राणा प्रताप के जरिए कर पा रहे हैं, तो राणा प्रताप भी हमारा क्या है, सब्जेक्ट है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे Rana Pratap prime minister Bhamashah, Bhamashah. तो ये सारा हमारा क्या हुआ, सब्जेक्ट। क्योंकि एक सिंगुलर सब्जेक्ट है तो यहाँ पर आएगा वॉज, हेल्पिंग वर्ब जो आएगी वॉज आएगी। क्या कह रहा है, बहुत अमीर थे, तो बहुत की इंग्लिश होती है वेरी, अमीर को कहते हैं rich, R I C H, rich. Rana Pratap prime minister Bhamashah was very rich. Rana Pratap के प्रधानमंत्री भामाशाह बहुत अमीर थे। नेक्स्ट है हमारा हिंदी के प्रसिद्ध कवि कबीर महान समाज सुधारक थे। तो इसके अंदर जो सब्जेक्ट है वो है हमारा हिंदी के प्रसिद्ध कवि कबीर। तो हम यहाँ पे लिखेंगे the great poet of Hindi, the great poet of Hindi, Hindi's Kabir. क्योंकि यहाँ पर कबीर और हिंदी के प्रसिद्ध कवि के बीच में संबंध आ रहा है, तो यहाँ पे लिखेंगे the great poet of Hindi's Kabir. Hindi के प्रसिद्ध कवि कबीर क्या थे, क्योंकि एक सिंगुलर है तो हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी, वॉज। महान समाज सुधारक थे, तो यहाँ पर आएगा महान समाज सुधारक के लिए, महान के लिए आएगा ग्रेट। समाज सुधारक कहते हैं social reformer, social reformer. Next है हमारा शंकराचार्य भारत के सर्वश्रेष्ठ दार्शनिक थे। तो यहाँ पर हमारा सब्जेक्ट है शंकराचार्य, क्योंकि हम शंकराचार्य की बात करें तो हम लिखेंगे शंकराचार्य, क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट है तो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी, वॉज। शंकराचार्य वॉज क्या थे, भारत के सर्वश्रेष्ठ दार्शनिक थे। दार्शनिक थे तो हम यहाँ लिखेंगे ग्रेट फिलोसोफर।
कहाँ के? भारत के। Of India. Shankaracharya was great philosopher of India. Next है हमारा सुल्तान नसरुद्दीन आदर्शवादी बादशाह थे। तो इसके अंदर सब्जेक्ट है हमारा सुल्तान नसरुद्दीन, क्योंकि हम सुल्तान नसरुद्दीन की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पर लिखेंगे सुल्तान नसरुद्दीन, क्योंकि सुल्तान नसरुद्दीन एक सिंगुलर सब्जेक्ट है तो हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी? वॉज। और इसके बाद ऑब्जेक्ट क्या है हमारा? सुल्तान नसरुद्दीन आदर्शवादी बादशाह थे। आदर्शवादी को आदर्शवादी कहते हैं idealist. Idealist, I D E A L I S T, idealist. बादशाह को कहते हैं king. Sultan Nasruddin was idealist king. Next है हमारा लोमड़ी के लिए बाग के सब अंगूर खट्टे थे। तो इसके अंदर सब्जेक्ट है हमारा बाग के सभी अंगूर, क्योंकि हम अंगूरों की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पर सब्जेक्ट लिखेंगे all the grapes of the garden, क्योंकि हम यहाँ पर अंगूरों की बात कर रहे हैं तो सब्जेक्ट हमारा अंगूर ही होंगे। All the grapes of the garden, और ग्रेप्स जो है हमारे वो प्लूरल है तो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब होगी वर। अब बचा हमारा ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है? खट्टे थे लोमड़ी के लिए, तो were, S O U R sour. All the grapes of the garden were sour, किसके लिए? फॉर the fox के लिए की इंग्लिश है यहाँ पर फॉर। नेक्स्ट हमारा तुम्हारे भाई कल कक्षा में कक्षा से बुखार के कारण अनुपस्थित थे। तो यहाँ पर सब्जेक्ट है तुम्हारे भाई, क्योंकि हम तुम्हारे भाई की बात करें तो हम यहाँ पर लिखेंगे your brother. Your brother, क्योंकि your brother singular subject है तो हम यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब लगाएँगे वॉज। Your brother was, क्या थे? अनुपस्थित थे, अनुपस्थित थे, वॉज एब्सेंट। कहाँ से एब्सेंट थे? अनुपस्थित थे? तुम्हारे भाई कल कक्षा से अनुपस्थित थे। Your brother was absent from the class, किसकी वजह से? बुखार की वजह से। तो वजह जो है due to fever, F E V E R, fever, due to fever. Your brother was absent from the class due to fever, तुम्हारे भाई कल कक्षा से बुखार के कारण अनुपस्थित थे। तो ये थी हमारी आज की पास्ट, SIMPLE PAST TENSE की AFFIRMATIVE SENTENCE। I hope कि ये आपको समझ में आए होंगे। Thank you so much.